अतीक अहमद का काफिला शाम सवा पाँच बजे रतनपुर बॉर्डर से होता हुआ गुजरात की सीमा में प्रवेश कर लिया है और वहां से साबरमती जेल ले जाया गया है। अतीक अहमद को मिली उम्र कैद की सजा। भाई अशरफ समेत सात आरोपियों को कोर्ट ने किया बरी। उमेश पाल अपहरण मामले में एमपी एमएलए कोर्ट ने माफिया से नेता बने अतीक अहमद को उम्र कैद की सजा सुना दी है। साथ ही उस पर पाँच हजार रुपये का जुर्माना भी लगाया है। अब कोर्ट ने इस मामले में अतीक अहमद, दिनेश पासी और खान सौलत हनीफ को दोषी करार दिया है। अतीक अहमद के भाई अशरफ सहित अन्य सभी सात आरोपियों को बरी कर दिया है। इसमें आरोप है कि 28 फरवरी साल 2006 को अतीक अहमद और उसके भाई अशरफ ने उमेश पाल का किडनैप किया। इसके बाद उसे जमकर मारा पीटा और परिवार समेत जान से मारने की धमकी दी। इस धमकी के बल पर अतीक और अशरफ ने उमेश पाल से कोर्ट में जबरन हल्फनामा भी दाखिल करवाया। इसके बाद साल 2007 में जब उत्तर प्रदेश से बसपा यानी मायावती की सरकार थी, तब बसपा नेता राजू पाल की हत्या को लेकर उमेश पाल ने 5 जुलाई 2007 को अतीक अहमद और उसके भाई अशरफ समेत पांच लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराई थी।